हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टू माई चैनल, आज मैं आपको बहुत ही सुन्दर और सिंपल सा पफ्लियो से डिजाइन से बनाना बताऊंगी, बहुत ही आसान तरीके से, तो आप भी इसे जरू ट्राइ कीजिए, तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं, मैंने यहा हमारा कटिंग में चला जाएगा, अगर आपको 10 इंच लंबाई का स्लिव से रेडि करना है, तो आप फैबरिक की लंबाई 12 इंच लेजिए, और अगर आपको इससे कम लंबाई रखने है स्लिव की, तो आप फैबरिक की लंबाई कम कर सकते हो, और अगर इससे ज्यादा र मार्किंग करेंगे, जा देखिए इस टायब से स्लीव का शेप बना लिया है, अब एस के कटिंग कर लेंगे अगर आपको दोनों sluze की एक साथ में cutting करनी है तो आप fabric को four fold करके बिछाईए यह हमारे sluze की cutting हो गई है यहाँ पर एक sluze की cutting की है sluze के center पर हम दोनों side पर अलके-अलके से cuts लगा लेंगे यह देखिए खोलने पर इस टाइप से दिखाई देगा शेप अब हम इसमें प्लेट्स बनाकर रेडी करेंगे तो फ़ले हम बोटम की साइट में बारिक बारिक सी प्लेट्स बनाएंगे यहाँ पर हमने फैबरिक की चोड़ाई काफी ज़्यादा लिहें जिससे हमारे जो स्लिवस का शेप है वह अच्छे से रेडी होगा बोटम की साइट हम 5 इंचु पर मार्किंग करेंगे 5 इंच इतना फैबरिक प्लेट्स बनाएंगे उसके बाद हम प्लेट्स लगाना स्टार्ट करेंगे तो दोनों उगलियों को इस टाइब से रखना है और यहाँ पर फैबरिक को प्रेस करते जाना है तो यहाँ पर बारिक बारिक से प्लेट्स बनकर रेडी हो जाएंगे यह देखें इस टाइब से दोनों उगलियों से फैबरिक को प्रेस करते जाएंगे तो सभी प्लेट से बहुती बारिक-बारिक सी और एक साइच की बनकर रेडी हो जाएंगी दूसरे साइट भे हम 5 इंच इतना प्लेन फैब्रिक रखेंगे और बीच में जो भी एश्ट्रा फैब्रिक था सभी की हमने प्लेट से बनाकर रेडी कर ली है यह देखे इस टाइब से और दोनों साइट हमने 5 इंच इतना प्लेन फैब्रिक रखा है अब हम स्लूस में फिटिंग की मार्किंग करेंगे तो इसे हम डबल फॉल्ड करके रखेंगे यह देखे इस टाइब से डबल फॉल्ड कर लेना है और जो भी आपके स्लूस की फिटिंग है वह मार्किंग कर लेनी है तो हमारे स्लूस की फिटिंग है 5 इंच और 1.5 इंच इतना एश्ट्रा मार्जिन के लिए रखेंगे इस टाइब से हमने 6.5 इंच पर मार्किंग की है और यहां से जो भी एश्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट कर देंगे अब हम बॉर्डर अटेज करेंगे तो यहां पर ब्लाउज फीस के साथ बॉर्डर नहीं दिया हुआ है और इस टाइब से स्लिम सुर बनाने के लिए फैब्रिक दिया हुआ है जिसकी लंबा है 18 इंच है तो इजी से मैं बॉर्डर रेडी करूंगी आप यहां पर प्लेन फैब्रिक ले लीजिए फैब्रिक को दोनों साइट से हम इस टाइब से फॉल्ड कर लेंगे तो आपको बॉर्डर की चोड़ाई जो भी रखनी है आप आपके साब से फॉल्ड कर लीजिए अब इसे हम फिर से फॉल्ड कर लेंगे और प्रेस चला कर अच्छे से सेट कर लेंगे तो मैंने हाँ पर देखें PRES लगा कर Ready कर लिया है अब center पर ये जो work दिया हुआ है ऐसे हम flus के बिलकूल center पर रखेंगे तो इस type से center पर marking कर लेंगे इसी type से हम slus के भी center पर marking कर लेंगे double fold करके अब center से center को मिला कर रखेंगे और जो border हमने ready किया उसे इस type से खोलेंगे और net को इसके बीच में रखेंगे यह देखें इस type से और पिनारी पर हम सिलाई लगाकर attach कर लेंगे तो center से सिलाई लगाना start किया है तो दोनों side पर हमारा border रहेगा और जो net fabric के उसे हमने center पर attach कर दिया है अब center से दूसरी side भी सिलाई लगा लेंगे सिलाई लगाकर attach कर दिया है यह देखें इस type से दोनों side पर finishing से attach हो गया है अब उपर हम border टाके की सिलाई लगाएंगे तो एदेखें इस type से किनारी पर border टाके की सिलाई लगा लेनी है यहाँ पर हम सिलाई लगाकर plates बनाएंगे यह देखें पूरी sleeves पर मैंने किनारी पर सिलाई लगा ली है यहाँ पर भीच में धागा फत्म नहीं होना चाहिए पूरी सिलाई एक ही साथ लगा ली है अब देखिए एक धागे को पकड़ेंगे और इसे कीच कर हम प्लिट्स बनाएंगे यह देखिए उस टाइब से बारिक बारिक से प्लिट्स बनकर रेडी हो चाहेंगी तो इस टाइब से धागे को कीचना है और प्लेट से बना कर रेडी कर लेना है सेम तरीके से हम दूसरी साइड भी एक धागे को पकड़ेंगे और धागे को खीचते जाएंगे और प्लेट से बना कर रेडी कर लेंगे तो जो भी आपके आर्मूल के गोला है उस मेजरमेंट से आप प्लेट से बना कर रेडी कर लीजिए तो जो हमने प्लेट से बनाई है उन्हें हम सेंटर पर सेट करेंगे और साइड में हम प्लेन फैबरिक रखेंगे यह देखे इस टाइब से प्लेट से को हमने सेंटर पर कर देना है और साइड में थोड़ा सा प्लेन फैबरिक रखना है यह देखे स्लिवस का शेप रेडी हो गया है अब इससे हम ब्लाउज के साथ अटेज करेंगे तो शोल्डर के सेंटर से मार्किंग करेंगे हम 3.5 इंच पर और दूसरे साइड भी हम 3.5 इंच पर मार्किंग करेंगे अब हम साइड से स्लिवस को अटेज करेंगे तो जहाँ पर हमने मार्किंग की है वहाँ तक प्लेन स्लिवस को अटेज करना है यहाँ पर बिल्कुल भी plate से नहीं लगा नहीं है marking तब अब देखिये दूसरी side भी हम इसी type से marking तब plain sleeves attach कर लेंगे देखे plain fabric रखा है हमने किनाडी पर जिसक еirsiniz type से adjust कर लेंगे अब हमने जितनी भी प्लेट्स बनाई हैं उन सबको अच्छे सेट करेंगे और सेंटर पर हमने जए गेप रखी हैं यहाँ पर उन्हें अटेज कर देंगे तो आगे भी इसे टाइप से न्यू स्लियो से डिजाइन से बनाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिए बेल आइकन को प्रेस कर देजिए लिए रिट्स को अच्छे सेट करते जाना है और इस टाइप से सलाय लगा कर अटेज कर लेना है देखे फ्रेंड्स मेरे को पाउज के साथ बोर्डर दिया हुआ है उसे उपर सा अटेज कर लेना है यह देखे इस टाइप से हमारी सारी जो प्लिट से हुआ सेंटर तर अच्छे से स्टेट हो गई है और स्लीव से भी अटेज हो गया है अब आर्मोल के साइट हम हलका सा कट्स लगाएंगे बेक साइट पर भी गोलाई में कट्स लगाना है और यह हमारा जो स्लीव का फैब्रिक है नेट फैब्रिक है तो यहां से फिनिशिंग से मैं दिखाई दे रहा है चलिए हम जो भी एश्टा फैब्रिक है उसे अंदर फोल्ड करेंगे और इसकी किनारी पर एक सिलाय लगा लें तो जो भी शिलाय का फैब्रिक है उसे हमने अंदर ≫ ौड करना है और इस टाइब्स से किनारी-किनारी पर सिलाय लगा कर रेडि कर लेना है तो हमारा असे उस साटेच हो गया है अब हम ब्लावज में फिटिंग की शिलाया लगाएंगे तो जैसे नॉर्मल ब्लावज में हम फिटिंग की सिलाई लगाते हैं, सेम उसी तरीके से नहां पर भी फिटिंग की सिलाई लगा कर रेडी कर लेंगे. तो इस टाइप से हमारा आज का स्लेव सो डिजाइन से रेडी हुआ. थैंक्स फॉर वाचिंग.